देखिए जिस तरीके से आपने कहा है कि मायवती सिर्फ उत्तपरदेश तक सीमित नहीं रहना चाहती है वो खुद अपना जनधार तलाशती वी नजर आ रही है जैसे कि हर्याना में चुनाफ तारीकों का एलान हो चुका है एक अक्टूबर को चुनाफ होंगे और इससे पहल सब्सक्राइब कर लेती हैं तो शायद यहां पर जाद सीटे निकालने में कामयाब रहें लेकिन अगर गडबंदन नहीं करती है तो हो सकता है कि आम चुनाफ की तरह उनको बड़ा जटका लगता नजर आ क्योंकि देखा जा रहा है जबसे 2007 के बाद से मायावती की यहां पर जीद नहीं हुई है तो कहीं न कहीं उनकी पार्टी का सियासी वर्चस वे खोता नमस्कार मैशालनी स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम रंग वदलती राजुनीती में उत्तर प्रदेश में जह चुनावायोग की ओर से जम्मु कश्मीर में विधान सुबत चुनावों को लेखर तारीखों का एलान हो चुका है ना किवल जम्मु कश्मीर में बलकि हर्याना में भी अब तारीखों का एलान हो चुका है और चुनावी विगल जो है वो हर्याना जम्मु कश्मीर में फू सके तो लगबग चार बार मुख्या मंत्री रह चुकी है ऐसे में जम्मु कश्मीर में आखिरकार वो अपनी साख के से बनाएंगी उत्तर प्रदेश में तो नहीं बची तो आज इस पूरे मुद्दे पर चर्चा करेंगे तमाम सयोग्यों से यह जानने की कोशिश करेंगे कि जहां उत्तर प्रदेश में मायवती का गड़ उत्तर प्रदेश कहा जाता था चार बार वहां पर चुनाव जीत चुकी है वहां इस बार जीत दर्ज नहीं हुई एक भी सीट उनके खाते में नहीं आई तो आखिरकार जम्मु कश्मीर में किस तरीके से जीत दर्ज कर सकती ह क्या रणनीतिया बस्पा ने बनाई होंगी जिसके हिसाब से अब वो हधियाना के चुनावी मैदान में उतर गई है जम्मु कश्मीर में भी उतर गई है और बिहार में भी चुनावी मैदान में उतरने का ऐलान कर दिया है अपने वरिस पत्रकार अमनसर सु जानेंगे, सर मायवती ने ऐलान किया है कि वह जम्मू कश्मीर में होने विधान सबस्वाइब चुनावों में यहां पर अपनी पार्टियों के अम्मिद्वारों को उतारेंगी, अब उत्तर प्रदेश में जब यह कैसा है कि पूरे देश रही हैं भारती राजनीती में और जाहिर बाते को उत्तर प्रदेश में उनकी जो चबी है, बहुत ताकतबर नेता के रूप में रही है, उनको एक समय टाइम्स मेगजीन ने पचास सबसे शक्ताली महिलाओं के रूप में भी उनका नाम लिया था लिखा तो ऐसे में आप स होना चाहिए था, लेकिन 2012 के बाद से लगातार देखा गया है, यह मायवती नसीप उतर प्रदेशन, बलकि तमाम देश के सूबों में उनकी जो पार्टी थी वो लगातार कंजोर हुई है, और अगर हम बीते चुनाब की बात हैं, 2024 की तो लगबग 400 से भी ज़्यादा सीट जो पर अपने प्रताशी उतारे, और हैरानी की बात ये रही कि एक भी सीट को जीतने में काम्याब नहीं हो सकी, तो अब ऐसे में उनको पता चल रहा है कि यहां पर उनका जो संगठा ने उनको जो वोट बैंक के वो लगाता है, उनकी हाथ से खिसकता हुआ दिखाई रही है, वो एक ऐसे नेताग रूप में बन रही है, जो आकरमक बयान बाजी करता है, और कई बार अपने शब्दों की मर्यादा भी भूलते हो नजर आते हैं, लेकिन अब जबकि हर्याना में और जम्मु कश्मीर में चुनावों की तारिखों का एलान हो गया, तो ऐसे में अगर हर्याने की बात करें और शाली तो बहाँ पर तो इने लों के साथ में बस बागा पहले ही गठबंदन है, भही जम्मु कश्मीर के बारे में वो कहती हैं कि यहां पर मैं अकले चुनाव लड़ूंगी क्योंकि हमने बहुत दिनों से तैयारी की हुई थी, हम तो इंतज कह सकते हैं कि जो बची साख है कि बची है क्योंकि मंक नौदध सीट एकता रिजर्व यह कर सकते हैं बनाती हुए नज़रा जिसे उनकी पार्टी एक बार फिर से मजबूत हो सके ताकि उप्तर पुर्देश में आने वाले हो जो उप्चुनाब उसमें भी अपनी जो भागिदारी दर्ज कर सके तो आप यह देखिए कि मायवती लगातार प्रयास कर रही है कि नतीजे 2007 तक रहे लेकिन बारा के बाद जो नतीजे बदले हैं वैसे नतीजों को अब वो दुबार से दोहराना नहीं चा रही है इसलिए लगातार महनत करती नजर आ रही है रणीतिया भी बनाती नजर आ रही है लेकिन क्या यह रणीतिया कारगर सावित होंगी भी या नहीं क्योंकि मायव मायवती बिहार में आरजेडी के साथ गटबंदन करती हुई नजर आएंगी इंडिया गटबंदन के साथ जुड़ती हुई नजर आएंगी देखिए जिस तरीके से आपने कहा है कि मायवती सिर्फ उत्तप परदेश तक सीमित नहीं रहना चाहती है वो खुद अपना जनधा तलाशती वी नजर आ रही है जैसे कि हर्याना में चुनाव तारिकों का एलान हो चुका है एक अक्टूबर को चुनाव होंगे और इससे पहले ही बस पार इनेलों का हमने गटबंदन देखा यानि कि मायवती पहले से ही तैयार है कि उत्तपरदेश के अलावा और राज्यो मायवती के जरीए कि वो इंडिया लाइन्स में शामिल होगी लोग सभा चुनाव के तरच पर अगर देखा जाए तो मायवती को साधने के लिए कौन आगे नहीं आया आखलेश यादम ने तो यह तक कह दिया कि मायवती चाहती है तो इंडिया लाइनस में शामिल हो सकती है मायवती चाहेंगी तो हम गटबंधन के साथ चुनाम लड़ने के लिए तैयार हैं उत्तरप्रदेश में लोग सभा का और मायवती को साधने के लिए कॉंग्रिस पार्टी से भी कई दिक्कत चेहरे सामने आए जहराई की भी बात करें तो वो सीधे तोर पर भी मायवती को ले किसांसद रहे चुके हैं पार्टी से निश्काषित मायवती करती हैं उसके बाद राहुल गांधी सहारा बनते हैं अगर आरजेडी के पास जाएंगी बिहार में तो तेजस्वी यादव एक बड़ा चेहरा बन चुके हैं आरजेडी के साथ गटबंधन करेंगी तो इंडि मायवती की कोई भी रणनीती अभी नहीं है वर्दा उप्चुनावों में भी वो गटबंधन कर सकती थी लेकिन उप्चुनावों के तहत देखा जाएं तो समाजवादी पार्टी और भारती जंता पार्टी के मुकाबले वो लगाता प्रभारी भी उतार रही है चेहरों क कई चेहरों के नाम भी आगे उप्चुनावों को लेकर मायवती ने कर दिया है तो गटबंधन और राज्यों में सिर्फ हमने हर्याना में देखा इसके लावा मायवती अभी तक कोई फैसला यहां पर नहीं ले रही है पिलकुल मायवती अभी तक गटबंधन को लेकर खास अखलेश यादव और राहुल गांदी मिलकर मायवती को मनाने की कोशिश करेंगे क्या मायवती को इंडिया गटबंधन में शामिल करांगे क्योंकि मायवती के शामिल ना होने से इंडिया गटबंधन को 16-20 सीटों का नुकसान हुआ था ऐसे में अखलेश यादव क्या माय गडवंदन में देखा जाए तो जो प्रमो को चेहरे हैं वो है अखले श्यादव और राहुल गांदी अब आम चुनावा में नतीजा यह रहा था कि बहुजन समाज गडवंदन कर लेती हैं तो शायद यहां पर सीटे निकालने में कामियाब रहें लेकिन अगर गडवंदन नहीं करती हैं तो हो सकता है कि आम चुनाव की तरह उनको बड़ा जिटका लगता वह नजर आये क्योंकि देखा जा रहा है जब से 2007 के बाद से मायवती की यहां पर जीत नहीं हुई है तो कहीं न कहीं उनकी पार्टी का सियासी वर्चस होता वह नजरा रहा है और ऐसे में अपने आपको मजबूत करने के लिए किसी न किसी पार्टी किसी दल या किसी गड़बंदन का सहरा लेना बहुत कहीं उनसे दूरी बनाने में यहां पर तुलते वी नजराइंगे और ऐसे में देखा जा रहा है जिस तरह से अखिलेश यादव भी यहां पर लोकसभा चुनाओं के दौरान उनको अपने साथ आने के लिए के लिए नजरा है और तमाम यहां पर चंदर शेख रावन के भी लेकिन मायावती किसी से भी गढ़ बंदन करने को राजी नहीं हुई और उसका खाम्यादा उनको लोकसभा चुनाओं में भुगतना पड़ा लेकिन अगर इसी तरह का विदान सबह चुनाओं में भुगतना पड़ सकता है तो बेच्चक यहां पर विदान सबह चुनाओं कि उन्हें किस तरीके से चुनावी मैदान में उतरना है अगर गटबंदन की जरूरत लग रही है तो उन्हें गटबंदन कर लेना चाहिए क्योंकि बिना गटबंदन के मायवती को आम चुनावों में नुकसान चेलना पड़ा ऐसी में अगर वो उत्रप्रदेश में वाले व कारकर सावित होता है क्या जीत दिलाता है या नहीं यह तो समय बताएगा फिलाल अब इस प्रमुद्धे पर आप लोगों की क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा वसी प्रकार की देश-दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहें नेक्स नाइम य क्योंज़ आफज रहें क्यों तबस्ई पर लोगों को